जब environment की बात होगी तो पॉल्यूशन की बात होगी, और जब पॉल्यूशन की बात होगी तो कार्बन एमिशन की बात होगी। दोस्तों, सरकार तो बहुत कुछ कर रही है पॉल्यूशन को कम करने के लिए, लेकिन एक आम इंसान या एक किसान क्या कर सकता है पॉल्यूशन को कम करने के लिए जिससे कि उसका फायदा भी हो? आए समझते हैं। Biochar. दोस्तों, जितनी भी वेस्ट या फिर जंगली झाड़ियां होती है उन्हें जलाना है, उससे आपको मिलेगा एक कार्बन का टुकड़ा। लेकिन बात यहां पर यह है कि किसी चीज को हम जलाते हैं वो तो राख बन जाती है। दोस्तों, किसी को भी जलाने के लिए तीन चीजों की जरूरत है, फ्यूल, हीट और ऑक्सीजन। इनमें से किसी भी चीज की एब्सेंस उसको पूरी तरीके से जला नहीं पाएगी। बस यही करना है, इन पेड़ पौधों को ऑक्सीजन के एब्सेंस में जलाना है, जिसे हम Pyrolysis कहते हैं, और वहां से मिलेगा हमें ये कार्बन का टुकड़ा। और इस कार्बन के टुकड़े को चूर-चूर करके इन पेड़ पौधों के आसपास लगा देना है। इससे होगा क्या, वाटर रिटेंशन और न्यूट्रिएंट टेकिंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा हो जाती है इसका पोरस होने की वजह से, और कार्बन भी ये एब्जॉर्ब करेगा, जिससे कि पॉल्यूशन भी कम हो जाएगा।